किसी घने जंगल में गितों का एक जुंड रहा करता था उनका पूरा जुंड एक साथ उडान भरते और साथ में ही शिकार करते थे एक बार वो सबी उड़ते उड़ते किसी टापू पर पहुज गये वहाँ बहुत सी मचलिया और मेंड़क रहते थे उन्हें वो टापू बहुत अच्छा लगा उसके खाने पिने और रहने के सारी सुविधाय उस टापू पर मौज़ोद थी सभी गित उसी टापू पर रहने लगे और उन्हें शिकार के लिए कई जाना भी नहीं पड़ता था सभी बिना किसी महिनत के भरपिट भोजन और उस टापू पर आलस में जीवन जीने लगे उसी जुन में एक बोड़ा गित भी रहता था वो बोड़ा गित ये सब देखकर बहुत परशान रहता था उसे अपने साथियों की आलस भरी दशा देखकर चिंता होने लगी उस सभी गित्तों को कई बार चेताओनी भी देता था कि मित्रों हमें फिर से शिकार के लिए उड़ान भरनी चाहिए ताकि हम अपना शिकार करने की कला को और भी मजबूत बनाय रख सके अगर ऐसे ही आलस करेंगे तो एक दिन हम शिकार करना तक भूल जाएंगे इसलिए हमें जल्द ही अपने पुराने जंगल में वापत चले जाना चाहिए उस बुड़े गित्त की सला सुनकर सभी गित्दा हसने लगे वह उसका मज़ाग बनाने लगे उनने कहा कि बुड़ा होने की वज़त से इनका दिमाग खराब हो गया है इसलिए ये हमें आरामदाइक जीवन छोड़ कर जाने की सला दे रहे है ये कह गर गित्त के जुण में उस तापो से जाने से मना कर दिया इसके बाद वह बुड़ा गित्त अकेल ही वापत जैनल में लोड गया कुछ दिनों बाद उस बुड़े गित्त ने सोचा कि बहुत समय हो गया चलो उस तापो पर जाता हो और वहाँ पर अपने सटे लोगों और दोस्तों से मिलकर आता हो वो बुड़ा देट जैसे ही उस तापू पर पहुचा वहाँ के हालत देखकर वो हैरान रह गया वहाँ का दुरुष बहुत ही भैनक था उस तापू पर मौदो सभी गिद मर गय थे वहाँ पर सिब उनके लाशी ही पड़ी थी तभी उसे कोने में एक घायल गिद दिखाई दिया वो उसके पास गया और वहाँ के हालत के बारे में पूचा उसने बताया कि कुछ दिन पहले इस तापू पर चितों का एक जून आया था जिनोंने उन पर हमला कर दिया और सब को मार दिया हम लोग बहुत समय से उचा उड़े नहीं थे तो हम अपनी जान भी नहीं बचा सके हमारे पंजो में उनसे मुकाबला करने की शमता भी कम हो गई थी उस घायल गिद की बात सुनकर बुड़े गिदों को बहुत दुख हुआ उसकी मरने के बाद बुड़ा गिद वापस से अपने जंगल वापस चल इस कहाने से मिसिक मिलती है हमें हर हाल में अपनी शक्ती और अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए अगर आलस की वज़े से अपना कर्तव विकरना छोड़ देगे तो बविश्य में ये हमारे लेक घातक हो सकता है